नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो देखिए, Bihar stet का जो 24 और 25 मई का एग्ज़ाम हुआ है और जिनका एग्ज़ाम होने वाला, आने वाला शिफ्टों में एग्ज़ाम लगा हुआ है, उनके लिए हम लोग इस वीडियो में एक्सपेक्टेड क्वेश्चन देखेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, आचार्य वामन के अनुसार रीति के कितने भेद हैं? तो टोटल तीन भेद हैं, जिसमें पहला है वैदर्भी रीति, फिर है गौड़ी रीति, फिर पांचाली रीति। अगला है महादेव में कौन सा समास है? तो कर्मधारय समास। नेक्स्ट है, कौन से समास में उत्तर पद प्रधान होता है? तो तत्पुरुष समास में। अगला है साहित्य दर्पण के लेखक का नाम बताओ, तो पंडित विश्वनाथ। अगला शिक्षार्थी कौन सी विधि में निष्क्रिय रहते हैं? तो व्याख्यान विधि में निष्क्रिय रहते हैं। अगला है लड़का चित्र बनाता है में कौन सा वाच्य है? तो कर्तवाच्य हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत का सबसे पुराना पुस्तकालय कौन सा है? तो नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया, जो कि आपका कहाँ पड़ता है? कोलकाता में। अगला है अभिक्रमित अनुदेशन किस पर आधारित है? तो क्रिया प्रसूत अनुबंधन पर आधारित है। नेक्स्ट है राहुल से दौड़ा नहीं जाता में कौन सा वाच्य है? तो भाववाच्य। नेक्स्ट है I S S N में अंकों की संख्या बताओ, तो आठ। नेक्स्ट है एक रचनात्मक बच्चों के होने की संभावना क्या कहलाती है? अपसारी सोच कहलाती है। अगला शिक्षक प्रभावशीलता की प्रकृति कैसी होती है? तो वैज्ञानिक होती है। नेक्स्ट है पाई बटे सात कैसी संख्या है? तो अपरिमेय संख्या। नेक्स्ट है वाक्यम रसात्मकम काव्यम परिभाषा किसके द्वारा दी गई? आचार्य विश्वनाथ के द्वारा दी गई। अगला रचना के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? तीन होते हैं, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़। अगला है दिन कटना मुहावरे का अर्थ बताओ, तो समय बीतना। अगला है पीताम्बर शब्द का संधि विच्छेद बताओ, तो पीत धन अंबर। अगला रोल प्ले विधि की कमी बताओ, तो ध्यान केंद्रण का अभाव।
अगला चादर से बाहर पैर पसारना मुहावरे का अर्थ बताओ। तो आय से अधिक खर्च करना। अगला है ब्लूम टैक्सोनॉमी कब आया? तो उन्नीस सौ छप्पन में आया था। नेक्स्ट है पाठ योजना का अंतिम चरण बताओ। तो अंतिम रूपरेखा तैयार करना। अगला है कांटा निकलना, निकलना मुहावरे का अर्थ बताओ। तो बाधा दूर होना। नेक्स्ट है संज्ञानात्मक शिक्षक का प्रथम चरण बताओ। सूचना। अगला है माइक्रो टीचिंग का समय कितना होता है? तो पाँच से दस मिनट का समय होता है। अगला है पाठ योजना में शिक्षण बिंदु का उल्लेख कहाँ पर होता है? पहली पंक्ति में होता है। अगला राम से रोया नहीं जाता में कौन सा वाच्य है? भाववाच्य। नेक्स्ट है रौद्र रस का स्थायी भाव बताओ। क्रोध। संधि का विलोम शब्द बताओ। तो ये होता है विच्छेद। अगला है नाभिक का संधि विच्छेद बताओ। तो नौ धन एक। अगला एरिक्सन ने मानव विकास को कितने भागों में विभाजित किया? तो टोटल आठ भागों में। अगला संज्ञानात्मक क्षेत्र किसको सृजन करता है? नवीन ज्ञान को सृजन करता है। अगला अब्राहम मास्लो का सिद्धांत के कितने चरण हैं? तो टोटल पाँच चरण हैं। ब्लूम के वर्गीकरण के कितने चरण हैं? तो टोटल छः चरण हैं, जिसमें पहला है ज्ञान, दूसरा है समझ, फिर है अनुप्रयोग, फिर विश्लेषण, संश्लेषण और मूल्यांकन। अगला वीप्सा अलंकार का दूसरा नाम बताओ। तो पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार। शिक्षक सबसे ज़्यादा किससे सीखता है? छात्रों से सीखता है। अगला अभिक्रमित अनुदेशन का प्रयोग सब किसमें किया जाता है? प्रस्तुतिकरण में किया जाता है। अगला है पाठ्यक्रम किसका भाग है? पाठ्यक्रम जो है वो पाठ्यचर्या का भाग होता है। अगला सूक्ष्म शिक्षण सबसे ज़्यादा प्रभावी कब होता है? शिक्षण अभ्यास के दरमियान। अगला घोड़े बेचकर सोना मुहावरे का अर्थ बताओ। गहरी नींद सोना। नेक्स्ट है मुख मानो चंद्र है में कौन सा अलंकार है? तो इसमें हो जाएगा उत्प्रेक्षा अलंकार। अगला है प्रत्येक का संधि विच्छेद बताओ। तो प्रतिधन एक। नेक्स्ट है फाइव ई फाइव ई के सह निर्माता का नाम बताओ। तो रॉजर बाइबी। अगला है चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही जलथल में में कौन सा अलंकार है? तो इसमें हो जाएगा अनुप्रास अलंकार। अगला है विषय वस्तु की रूपरेखा क्या है? तो सापेक्ष मूल्यांकन। सत्रह वर्ण किस छंद में होते हैं? तो बाणिक संवृत छंद में।
अगला, छात्र अच्छी तरह कैसे सीखते हैं? तो करके सीखते हैं। सवैया छंद में मात्राओं की संख्या बताओ, तो 26 मात्राएं होती हैं। आसन डोलना मुहावरे का अर्थ बताओ, तो विचलित होना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन है, अधिगम को प्रभावित करने वाले मनोवैज्ञानिक कारक बताओ, तो बुद्धि, व्यक्तित्व, दृष्टिकोण, रुचि और योग्यता। अगला है, पहाड़ टूट पड़ना मुहावरे का अर्थ बताओ, बहुत बड़ी विपत्ति आना। अनुदेशन कहाँ प्रदान किया जाता है? तो कक्षा के अंदर प्रदान किया जाता है। अगला है, बगल में छोरा नगर में ढिंडोरा लोकोक्ति का अर्थ बताओ, वस्तु के पास होने पर भी उसको चारों ओर ढूंढना। अगला है, माइक्रो टीचिंग का उद्देश्य बताओ, तो शिक्षकों में शिक्षण कौशल का विकास करना, ये होता है माइक्रो टीचिंग का उद्देश्य। अंतक उद्देश्य क्या वर्णन करता है? परिणाम का, रिजल्ट का वर्णन करता है। पाठ्य योजना क्या निर्धारित करता है? तो अधिगम उद्देश्य। दीर्घ स्वर के उदाहरण बताओ, तो उ ए ए ओ आओ। अगला, नयन में कौन सी संधि है? तो अयादि संधि। पंचमुखी में कौन सा समास है? तो बहुव्रीहि समास। अगला, स्वार्थ में कौन सी संधि? स्वार्थ में आपकी हो जाएगी दीर्घ संधि। अगला, अच्छे छात्र कौन होते हैं? जो हमेशा सीखना चाहते हैं। अगला, किस समास का पहला पद प्रधान होता है? अव्ययीभाव समास का। अगला, कक्षा को स्थापित करना किसका उदाहरण है? कक्षा प्रबंधन का उदाहरण। पहाड़ टूट पड़ना मुहावरे का अर्थ बताओ, तो मुसीबत आना। वह कहाँ जा रहे हैं कौन से वाक्य का उदाहरण है? तो प्रश्नवाचक वाक्य। रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं? तो टोटल तीन भेद होते हैं, साधारण वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य। अगला, एक प्रभावी शिक्षक का गुण बताओ जो छात्रों को सीखने के लिए प्रेरित करें। वाच्य का शाब्दिक अर्थ बताओ, तो बोलने का विषय। अगला, समावेशी कक्षा में एक शिक्षक को क्या चाहिए? सभी संस्कृतियों को सम्मान और महत्व दे। ग्रेडिंग मूल्यांकन किस प्रकार का मूल्यांकन है? तो सापेक्ष और निरपेक्ष मूल्यांकन। जल उठो फिर सींचने को में कौन सा अलंकार है? तो विरोधाभास अलंकार। अगला है, शब्दों के सार्थक समूह को क्या कहते हैं? वाक्य। आस्तीन का सांप होना मुहावरे का अर्थ बताओ, तो कपटी मित्र।
अगला, अधिगम प्रतिफल का संबंध किससे है? शिक्षार्थी से। अनुदेशन कहाँ प्रदान किया जाता है? कक्षा में। किस विधि में छात्र ज्ञात से अज्ञात की ओर जाते हैं? आगमन विधि में। क्रिया के कितने भेद हैं? दो, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। अगला, जिस समास का पहला पद प्रधान है उसको कौन सा समास कहते हैं? उसको कहते हैं अव्ययी भाव समास। प्रतिकूल में कौन सा समास है? तो अव्ययी भाव समास। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।